अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं शाबान और आप देख रहे हैं GULF TUBE हिंदी। फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं कि mobile में कार्ड कैसे ऐड करते हैं और mobile के थ्रू पीओएस यानी पॉइंट ऑफ सेल्स यानी शबका पर पेमेंट कैसे करते हैं। फ्रेंड्स, ये भी बात करेंगे क्या हर mobile में कार्ड ऐड हो सकता है या फिर कुछ लिमिटेड फ़ोन में ऐड होता है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने गूगल प्ले स्टोर से mada pay एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है, उसको ओपन करेंगे। mada pay फ्रेंड्स ओपन करेंगे। उसके बाद आपने सबसे पहले आपने nfc इनेबल कर लेना है। nfc near field communication आपने इसको, इसको आपने इनेबल कर लेना है। उसके बाद mada pay ओपन करेंगे। आपने गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है। नेक्स्ट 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 पे क्लिक करते जाना है आपने। उसके बाद फ्रेंड्स आपने यहाँ पे ऐड कार्ड पे क्लिक करना है। आपने यहाँ पर कार्ड नंबर इंटर करना है, जो आपके कार्ड पे नंबर है सारे नंबर आपने यहाँ पे इंटर कर देने हैं। कार्ड नंबर इंटर करने के बाद फ्रेंड्स आपने नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपने यहाँ पर कार्ड का एक्सपायरी डेट, मंथ, यहाँ राइट साइड में ईयर है, आपने महीना और साल दोनों सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद राइट साइड में देखेंगे आप ऊपर, वहाँ पर आपने सीवीवी नंबर, जो कार्ड के पीछे तीन नंबर होता है, आपने वो नंबर इंटर करना है। उसके बाद आपने नीचे टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है। उसके बाद ये थोड़ा घूमेगा फ्रेंड्स। उसके बाद ये आपने वहाँ ऊपर एसएमएस पे क्लिक करना है और कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपके पास एक कॉल आएगी mada pay एक्टिवेशन के लिए, आपने कॉल रिसीव करना है। जो नंबर बोलेगा दबाने को आपने वो नंबर दबा देना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको एक ओटीपी आएगी। देखिए कॉल आ गई,
Customer, you have requested to add your card to Apple Pay or mada pay Wallet.
जो नंबर बोलेगा फ्रेंड्स आपने वो नंबर यहाँ पे दबा देना है।
To activate, press 7. To cancel, press. The card has been activated successfully.
मैंने ये मेरे को सात बोला दबाने को, मैंने सात दबा दिया, मेरा mada pay एक्टिवेट हो गया है।
Thank you. Goodbye.
उसके बाद फ़ौरन आपके पास एक ओटीपी आएगा फ्रेंड्स, आपने ओटीपी याद करना है। कॉल डिस्कनेक्ट होने के बाद आपके पास ओटीपी आएगा। उसके बाद आपने ओटीपी यहाँ पे एंटर कर देना है। उसके बाद सबमिट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद सेव पे क्लिक कर देंगे। बस फ्रेंड्स आपका mada pay एक्टिवेट हो गया, आपका कार्ड भी ऐड हो गया है। अब जाएंगे शबका के पास। यहाँ हम एक रियाल, एक रियाल नहीं, क्या फ़ायदा, दस, एक हलाला कर लेते हैं। एक हलाला किया आपने, mobile को शबका पे रखा, ये वेब कर रहा है, हो नहीं रहा है, एक मिनट फिर से करते फ्रेंड्स। ये देखिए एक हलाला ऐड किया, उसके बाद में ये फ़ोन रखा। देखिए फ़ोन रखते ही तुरंत एक हलाला कट गया। यहाँ पर कार्ड, कार्ड शो हो जाता है। फ़ोन रखते फ्रेंड्स तुरंत आपका बैलेंस एक हलाला कट गया। फिर से ट्राई करते हैं, देखिए दोबारा, दोबारा भी एक हलाला कट गया। फ्रेंड्स, पेमेंट होने के बाद आपने nfc बंद रखना है। जब आपको पेमेंट करना हो तभी आपने nfc ऑन करना है। कोई भी आपके जेब पे मशीन रखेगा आपका बैलेंस डिडक्ट हो जाएगा। तो आपने हमेशा उसको डिसेबल रखना है। जब आपको पेमेंट करना हो तो उसको ऑन करना है, उसके बाद बंद कर देना फ़ौरन आपने। तो फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं क्या mada pay हर फ़ोन में काम करता है। तो फ्रेंड्स नहीं, जिस फ़ोन में नियर फील्ड कम्युनिकेशन यानी nfc होता है, nfc फीचर जिस फ़ोन में होता है उसी फ़ोन में काम करता है। देखिए मेरा ये फ़ोन है सैमसंग ए फिफ्टी, ऊपर मैंने टाइप किया mada pay गूगल प्ले स्टोर में, इसमें लिख के आ रहा है this app won't work for your device. मेरे डिवाइस में nfc नहीं है, मेरे फ़ोन में nfc नहीं है, इसलिए मेरे फ़ोन में नहीं चल सकता। और फ्रेंड ज़रूरी नहीं कि आपका फ़ोन बड़ा है यानी महंगा फ़ोन है तो आपके फ़ोन में होना लाजिम है। पहले के फ़ोन में 2020 से पहले के फ़ोन में बहुत कम फ़ोन में आता था ये nfc, अभी सब फ़ोन में तकरीबन आने लगा है। 2020 के बाद जो फ़ोन आ रहे हैं saudi arabia में, वहाँ पे सारे फ़ोन में तकरीबन तकरीबन आ रहा है। लेकिन मेरा फ़ोन जिसमें, जिससे मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ ये सैमसंग ए फिफ्टी है, और जिसकी मैंने वीडियो बनाई है वो सैमसंग ए थर्टी है। लेकिन सैमसंग ए फिफ्टी जो मैंने ख़रीदी थी पहले की है, तो इसमें फ़ीचर नहीं है nfc वाला। लेकिन अभी सैमसंग ए थर्टी जो कि सस्ता फ़ोन है उसमें ये फ़ीचर है। तो ज़रूरी नहीं कि आपका फ़ोन महंगा हो तो आपके फ़ोन में होना लाजिम है। हाँ, अगर आपका फ़ोन न्यू है, अभी रिसेंटली आपने ख़रीदा है एक दो साल पहले, तो लाजिमी है कि उसमें होगा। तो आई होप फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और हमारी वीडियो सबसे पहले पाने के लिए आपने बेल आइकन पर क्लिक कर देना, ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.